प्रतिबंधित नक्सली संगठन टीएसपीसी के सब जोनल कमांडर दीपक रजवार ने आत्मसमर्पण कर दिया है। दीपक रजवार कई वर्षों से फरार था, पुलिस उसकी तलाश कर रही थी। सोमवार को पलामू पुलिस द्वारा आयोजित एक समारोह में दीपक रजवार ने आत्मसमर्पण किया, जहां एएसपी अभियान ऋषभ गर्ग और एसडीपीओ सुरजीत कुमार ने दीपक रजवार का मुख्य धारा में लौटने पर स्वागत किया और आत्मसमर्पण नीति के तहत कई लाभ देने की घोषणा की।
आज हम लोगों के यहाँ आत्मसमर्पण हुआ है। दीपक रजवार नाम का व्यक्ति है जो कि TPC का सब जोनल कमांडर रह चुका है अपने समय पे। इनके ऊपर हुसैनाबाद थाने में, हरिहरगंज थाने में, छतरपुर थाने में, विश्रामपुर थाने में, डाल्टनगंज शहर थाने में सभी जगह पे केस दर्ज है इनके ऊपर। नक्सली गतिविधियों में काफ़ी संलिप्त रहे हैं अपने समय पे ये, और आज इन्होंने आत्मसमर्पण किया है पलामू पुलिस के समक्ष। इसमें पुलिस अधीक्षक महोदय की भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण रही, क्योंकि वह काफ़ी समय से इसके परिवार वाले उनसे शायद संपर्क में थे और वो लोग हम लोगों से भी संपर्क कर रहे थे कि ये लोग आत्मसमर्पण करना चाहते हैं, तो उसी के फलस्वरूप आज दीपक रजवार ने भी अपना आत्मसमर्पण किया है और मुख्य धारा में शामिल।
दीपक रजवार साल 2017 से फरार था। पुलिस उसकी तलाश में कई इलाकों में छापेमारी कर रही थी। पलामू एसपी चंदन कुमार सिन्हा ने दीपक के परिजनों से आत्मसमर्पण करने की अपील की थी। घर वापस लौटने के बाद परिजनों ने उसे समझाया, जिसके बाद वो आत्मसमर्पण करने के लिए तैयार हुआ। दीपक पर पलामू के टाउन, हुसैनाबाद, छतरपुर, जबकि गढ़वा के कांजी, मंझिया, बरडीहा थाने में एफआईआर दर्ज है। आत्मसमर्पण के बाद दीपक रजवार ने बताया कि वो मजबूरी में टीएसपीसी में शामिल हुआ था। बाद में उसे गलती का एहसास हुआ और उसने संगठन को छोड़ दिया। अब वो सामान्य जीवन जीना चाहता है। राज्य सरकार की आत्मसमर्पण नीति से प्रभावित होकर वो मुख्य धारा में शामिल हो रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, Sabrang Samachar.